प्रिव्य सेशन में हमने देखा कि डेटाबेश क्या होता है कौन कॉन से सॉफटवेर रिक्वार्ड है डेटाबेस के लिए myscule को कैसे इंस्टॉल किया जाता है और python and myskule के लिए कौन से कनेक्टर चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि database का connection करने के लिए हमें कौन से steps follow करने हैं अभी हमने installation part देख लिया अब हम walk कर सकते हैं कि हमारा यहाँ python के अंदर कुछ code करे कुछ user से value ले या कुछ ऐसा value जो हम database में store करवा सके तो उसके लिए steps है सो हम देखेंगे कि database के साथ work करने के लिए हमें कौन कौन से steps करने हैं ओके फिर्स्ट फ़ल इंपोर्ट इंपोर्टेंग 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 अपी आई मॉड्यूर ओके सो यहाँ पर mysql के लिए mysql.connector यूज करेंगे उसके बाद है acquire connection with database मतलब कि आपका python और database का आप हम connection करेंगे सो उसके लिए हमें थोड़ी details देनी पड़ेगी जैसे कि हमें host address है हमारा database है हमारा username है हमारा password है यह सारी details देनी पड़ेगी उसके बाद issuing sql statement एक बार connection हो गया उसके बाद आप अपने जो भी queries execute करवाना है वह execute करवा सकते हो चाहे वह कोई dml हो dql हो कोई भी language ठीके सो कोई भी query execute करवा सकते हो तो उसके बाद होता है यह issuing sql statements उसके बाद जैसे आपका काम खतम हो जाता है कि लास्ट में आपको अपना connection close करना वर्ड़े तो जैसे कि मैंने बताया कि हम यहाँ पर import करेंगे mysql.connector okay second step में हमें जब connection देना होता है तो हमारे पास mysql connector के पास एक method है that is a connector okay now जो connector method है वो क्या देता है यहाँ पर मुझे host देना होता है वो मुझे connection return करता है but for connection मुझे भी कुछ details देने पड़ेगी जैसे कि host जैसे कि हमारा local host था हमारा database का नाम उसके बाद हमारा user तो हम यहाँ पर मेरा user था root और password okay so password के लिए मेरा password था root third यहाँ पर हम हमारे queries execute करेंगे okay so जैसे कि यहाँ पर मैंने कोई query नाम का एक variable ले लिया और उसके अंदर मेरी कोई भी query execute करवा थी जैसे कि मुझे करवानी है select start from my table जैसे कि I have a student table okay so मेरा यह query मुझे execute करवाना है तो मैं क्या करूंगी तो execute करवाने के लिए हमारे पास पहले यह method को execute करना होता है connection.cursor okay so वह आपको cursor देगा cursor की मदल से आप अपनी method अपनी query execute करवा सकते हों so cursor.execute और उसके bracket के अंदर हम query तो यहाँ पर जो भी query लिखी होगी वह आप execute करवा सकते हों query आप variable के अंदर store करके भी लिख सकते हो otherwise यहाँ पर in the bracket also आप string में पूरी एक query लिख सकते हो okay at last connection को commit करना बहुत जरूरी है it's compulsory तब ही वह आपके statement जो भी आपने execute किया है उसको commit करेंगा okay at last हम क्या करेंगे close okay so connection को close करने के बाद it's over so close भी करना it's important thing so यह सारे theoretical steps देखे अब इसको हम practical perform करते हैं okay so first of all हम एक database बना देंगे so उसके लिए मैं SQL योग में जाएंगे और वहाँ पर database create करते होंगी फिर सारी queries को execute करवाएंगे so यहाँ पर मैं database create करने के लिए query लिख हूंगी अगर आपको query नहीं लिखना है manual जाना है तो यहाँ पर right click करके आप create database कर सकते हो और else you can create your query like create database okay then your database name so जैसे कि मैं यहाँ पर करती हूं कि school के लिए database बनाते हैं तो मैं लिखती हूं just a school okay now I am going to execute it तो इसको मैंने select किया और यहाँ से मैं run कर सकती हूं और else so इसको मुझे select करना है और यहाँ से मुझे उसको run करना है okay so मैं इसको execute करती हूं one row affected okay यह successfully execute हो गया है यहाँ पर आप refresh कर सकते हो जैसे कि right click करके मैं refresh कर सकती हूं so this is your database okay so यह हमारा database है उसके अंदर देखोगे तो जैसे कि यह सारे tables views कितने store procedure है something अभी हमारे पास कुछ नहीं इसके वह कुछ नहीं दिखाएगा जैसे हम create करते जाएंगे तो अंदर दिखाता जाएगा तो सबसे पहले हम एक table create करेंगे from the python okay so python के अंदर query लिखेंगे और वो execute होगी यहाँ पर so इस video में हमने देखा कि database के साथ connection कैसे किया जाता है so next session में हम देखेंगे कि mysql के अंदर table कैसे create किया जाता है and record कैसे insert करते है with python करेंगे